WhatsApp Privacy Features अपने चैट सेफ रखने के लिए अभी बदले ये सेटिंग्स नई दिल्ली मेसेजिंग प्लेटफॉर्म WhatsApp दो अरब से ज्यादा एक्टिव यूजर्स के साथ दुनिया का सबसे पॉपिलर मेसेजिंग एप बना हुआ है Facebook की Ownership वाले इस अप पर दुनिया भर के यूजर्स रोज करोडों मेसेजेज और मीडिया फाइल्स इसकी मदद से भीजते है WhatsApp पर Android और iOS यूजर्स के लिए धेरों फीचर्स दिये जा रहे हैं जिससे Smooth Chatting Experience यूजर्स को मिल सके इसके अलावा Personal Conversation को सेफ रखने के लिए कई Privacy Features भी एप पर दिये गए है WhatsApp पर आप ये Privacy Settings बदल कर खुद को Protected रख सकते हैं Touch ID या Face ID Log WhatsApp चैट को Extra Protection Layer देने के लिए इस फीचर की मदद ली जा सकती है Latest iPhones में जहां Face ID से Log का Option मिलता है वही Android Uges अपने Fingerprint की मदद से WhatsApp को अलग से Log कर सकते हैं इसके बाद बिना Access भी एप Open नहीं किया जा सकेगा To Set It Verification Settings WhatsApp पर इसे Activate करके आप अपने WhatsApp डेटा की Security को बहतर बना सकते हैं Feature Activate होने पर Phone Reset या SIM बदले जाने पर WhatsApp अकाउंट में लॉग इन करने के लिए इच हैंको वाले एक Passcode की जरूरत परती है Hide करें Last Scene या Profile Photo कुछ लोग ऐसे होते हैं जो आपको हाल ही में Online देखकर मेसेजों की लड़ी लगा देते हैं ऐसे लोगों से बचने का एक ही तरीका है कि वे Last Scene न देख पाए ऐसा करने पर आपके उपर फालतू के मेसेज वगेरह का तुरंट जवाब देने की जरूरत नहीं होगी सामने वाले को पता नहीं चलेगा कि आप Online हुए थे या नहीं इसे ओफ करने के लिए ये सटेप उठाए वाटसेप में सेटिंग्स आप्शन में जाए और फिर अकाउंट पर टैप करें यहां प्रिवसी टैप दिखेगा इसे खोलने के बाद सबसे उपर Last Scene दिखेगा इस पर टैप करें और Nobody Choose करें वही ब्लूटिक्स का मतलब है कि आपने मेसेज पढ़ लिया है इससे आपके उपर प्रेश बन जाता है मगर वाटसेप ने इसका हल भी दिया है आप सेटिंग्स से इसे चेंज कर सकते हो अकाउंट में जाए प्रिवसी पर टैप करें यहाँ पर आपको प्रोफाइल फोटो लिखा नजर आएगा इस पर टैप करें और Nobody को सिलेक्ट कर ले अप कोई आपकी प्रोफाइल पिक्चर नहीं देख पाएगा हमेशा अपडेट रखें वाटसेप अपने वाटसेप एप्लिकेशन को हमेशा अपडेटिड रखें आप चाहे तो प्ले स्टो से आटोमेटिक अपडेट्स भी आउन कर सकते हैं ऐसा करने पर कंपनी की ओर से लेटस्ट सेक्यॉरिटी अपडेट्स डिवाइस में इंस्टॉल हो जाएंगे और एप प्रिटेक्टिड रहेगा